Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? मैं आज आप लोगों से इस makeup look को शेयर करूंगी। तो अगर आप जानने के लिए इंटरेस्टेड हो कि इस makeup look को मैंने कैसे क्रिएट किया है तो वीडियो के अंत ज़रूर देखिएगा। और हाँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो। तो चलिए makeup पे जाते हैं।
primar के लिए मैं आज यूज़ करूँगी Ny bae primar। ये एक सिलिकॉन बेस्ड primar है और बहुत ही अफोर्डेबल है। तो primar लगाने से हमारे जो स्किन में जो लार्ज पोर्स है वो ब्लर आउट होता है और हमारे फाउंडेशन स्मूथली ब्लेंड होता है। उसके बाद फाउंडेशन के लिए मैं आज यूज़ कर रही हूँ Lakme Invisible foundation in this shade 04 और इसे मैं अपने जो फाउंडेशन का स्पैचुला है उसकी मदद से पूरे फेस पे लगा लूँगी। उसके बाद एक डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से मैं अपने फाउंडेशन को डैप डैप करते हुए ब्लेंड कर लूँगी। ये foundation sheer to medium coverage देता है और इसमें एस पी एफ भी है, तो डे टाइम के लिए ये फाउंडेशन अच्छा है। तो मैं बहुत ही टाइम लेके इस फाउंडेशन को ब्लेंड करूँगी ताकि फाउंडेशन जो है वो केकी या पैची ना हो। और जो सारे प्रोडक्ट्स मैं यूज़ कर रही हूँ सबके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लेना। मैं अपने नेक को भी कवर करूँगी फाउंडेशन से ताकि नेक और फेस इवन लगे। उसके बाद कंसीलर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Ny bae concealer in this 03 और उसे मैं अपनी यूजुअल पोर्शन में जहाँ जहाँ मैंने हाईलाइट करना चाहती हूँ वहाँ पे लगाऊंगी। और जहाँ जहाँ मेरा एक्ने का स्पॉट है या फिर कोई डार्क स्पॉट है वहाँ पे लगाऊंगी। और उसे भी उस डैम ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। एक कंसीलर आपको पर्पल डॉट कॉम पे मिल जाएगा। इसकी कवरेज मीडियम है, लेकिन आप इसकी कवरेज को बिल्डअप भी कर सकते हो और स्मूथली ब्लेंड भी हो रहा है, आप लोग देख सकते हो। तो मैं इसे भी टाइम लेते हुए ब्लेंड करूँगी अच्छे से। आज मैं बेकिंग करूँगी, उसके लिए मैं आज यूज़ कर रही हूँ Lakme rose powder in this shade 01 soft pink. इसे एक ब्रश में लेके जहाँ जहाँ मैंने कंसीलर लगाया है वहाँ पे लगाऊंगी और थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी ताकि ये पाउडर अपने फेस पे सेट हो जाए। और ब्रश में जो एक्सेस पाउडर है उसे से मैं अपने फाउंडेशन को सेट कर लूँगी।
और अपने नेक को भी सेट करूँगी। उसके बाद पहले एक स्पूली लेके मैं अपने आईब्रोज को कोम कर लूँगी और फिर Cameleon eyebrow pencil in this zero one black को लेके मैं अपने आईब्रोज की जो गैप है उसे फिल कर लूँगी। ये आईब्रो पेंसिल बहुत ही पिगमेंटेड और बहुत ही क्रीमी है, तो मैं बहुत ही हल्के हाथों से फिल कर रही हूँ। उसके बाद स्पूली लेके मैं फिर से आईब्रोज को कोम कर लूँगी ताकि जो प्रोडक्ट है वो स्प्रेड हो जाए। अब आई makeup पे आते हैं, तो पहले मैं कंसीलर लेके मैं अपने आईलिड पे लगाऊंगी एज ए आई शेडो बेस और उसे भी मैं उसी डैम ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो कंसीलर लगाने से हमारे जो कलर्स है आई शेडो का वो अच्छे से पॉप आउट होता है। उसके बाद उस लूज पाउडर को लेके मैं कंसीलर को सेट कर लूँगी। तो आई शेडो के लिए मैं आज यूज़ कर रही हूँ Swiss beauty eyeshadow palette और उससे मैं इस सेट को लेके as a transition set use करूँगी और अच्छे से ब्लेंड करूँगी। टाइम लेके अच्छे से ब्लेंड करूँगी ताकि कोई भी हार्ड चेजेस ना रहे। जब तक अच्छा सा एक कलर ना आए तब तक मैं उस कलर को ब्रश पे लेके ब्लेंड करूँगी। उसके बाद Mars eyeshadow palette से उस डार्क ग्रीन सेट को एक पेंसिल ब्रश में लेके मैं पूरे आईलिड पे लगाऊंगी। इस आई शेडोज के सारे कलर की पिगमेंटेशन बहुत ही अच्छा है, मुझे ये आई शेडो बहुत ही पसंद है। उसके बाद फिर से ब्लेंडिंग ब्रश को लेके मैं दोनों कलर्स के एजेस को ब्लेंड कर रही हूँ ताकि कोई भी हार्ड एजेस ना रहे और सब कुछ ब्लेंडेबल लगे। तो टाइम लेके अच्छे से ब्लेंड करूँगी। मैंने दूसरे आइस पे ऑफ कैमरा कर लिया है। उसके बाद फेस पे जो एक्सेस पाउडर था उसे मैं एक ब्रश की मदद से हटा रही हूँ।
आईलाइनर के लिए मैं आज यूज़ कर रही हूँ Blue heaven eyeliner. ये बहुत एक अफोर्डेबल और चीप आईलाइनर है। आई थिंक इसे मैंने फोर्टी या फिफ्टी रुपीज़ से लोकल मार्केट से ख़रीदा था। यह आईलाइनर स्मज प्रूफ या वाटर प्रूफ नहीं है, लेकिन फिर भी ये आईलाइनर बहुत ही एक अच्छा है। इसकी पिगमेंटेशन बहुत ही अच्छा है, जेट ब्लैक पिगमेंटेशन है, आप लोग देख सकते हो। तो इसकी मदद से मैं एक, एक पतला सा विंग क्रिएट करूँगी। उसके बाद आज काजल के लिए यूज़ करिए Blue heaven kajal in this shade green, और इसे लेके मैं अपने वाटर लाइन पे लगाऊंगी। इस काजल की भी पिगमेंटेशन बहुत ही अच्छा है, तो आप लोग एक बार ट्राई कर सकते हो। उसके बाद एक आईलैश कलर की मदद से मैं अपने आईलैश को कर्ल कर लूँगी। और मस्कारा के लिए आज यूज़ करूँगी Blue heaven walkfree mascara, और इसकी मदद अपर लैसेस एवं लोअर लैसेस को अच्छे से कोट कर लूँगी। ये मस्कारा लैसेस को अच्छा खासा वॉल्यूम दे देता है, लेकिन ये मस्कारा वाटरप्रूफ नहीं है। तो मैं इस मस्कारा के दो तीन कोट अपने लैसेस पे लगा लूँगी। आई makeup खत्म होता है, अब आते हैं फेस makeup पे। तो फेस को कंटूर करने के लिए मैं आज यूज़ कर रही हूँ Sivana colors palette. उसी कॉन्टूर शेड को लेके मैं अपने फेस को कॉन्टूर करूँगी। कॉन्टूर करने से हमारी जो फेस है वो शेप होता है, शेप में आता है। मैं जॉ लाइन और फोरहेड को भी अच्छे से कॉन्टूर करूँगी। ब्लश के लिए आज यूज़ कर रही हूँ Swiss beauty eyeshadow palette से इस कोरल सेट को। इसे लेके मैं अपने एप्पल ऑफ द चीक्स पे लगाऊंगी और अच्छे से ब्लेंड करूंगी। और ब्यूटी ब्लेंडर लेके सब कुछ मैं अच्छे से एक बार ब्लेंड कर लूँगी ताकि सब कुछ ब्लेंडेबल लगे। highlighter के लिए मैं आज यूज़ करूँगी Wet n Wild megaglow highlighter in this shade precious petals. इसे मैं एक स्मॉल ब्रश में लेके ब्राउ बोन और इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर लूँगी। इनर कॉर्नर हाईलाइट करने से हमारी जो आंखें हैं वो बड़ी-बड़ी लगती है और बहुत एक सुंदर लगता है।
उसके बाद उसी highlighter को ब्रश में लेके मैं अपनी जहाँ जहाँ मैंने हाईलाइट करना चाहती हूँ वहाँ पे लगाऊंगी। ये चंकी highlighter नहीं है, बहुत ही सटल ग्लो देता है जो एकदम नेचुरल लगता है। तो आप एक बार इस highlighter को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए दिया है। अब Ads makeup fixer से मैं अपनी फेस को सेट कर लूँगी और जो एक्सेस है वो ब्यूटी ब्लेंडर से टैप अप कर लूँगी। तो लिपस्टिक के लिए मैं आज यूज़ करूँगी Ny Bae liquid lipstick in this set 12। ये भी आपको पर्पल डॉट कॉम पे मिल जाएगा। ये एक फुसिया पिंक कलर है और मेरे आउटफिट से अच्छे से मैच भी कर रहा है। तो मैं इसे लेके पहले आउटलाइन करूँगी अपने लिप्स को और फील कर लूँगी। ये एक मैट liquid lipstick है और ये आसानी से चार या पाँच घंटे अपने लिप्स पे स्टेन करता है। और इसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। And there is my final look.
तो यही थी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को ये makeup look पसंद आए। अगर पसंद आए तो वीडियो को LIKE करना, COMMENT में मुझे बताना इस makeup look आप लोगों को कैसा लगा और मेरे videos को SHARE ज़रूर करना। और जो प्रोडक्ट्स के लिंक है वो मुझे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करना। और हाँ, मेरी और भी अच्छे अच्छे videos देखने के लिए मेरे channel को सब्सक्राइब ज़रूर करना। सब्सक्राइब बटन के पास छोटा सा एक बेल बटन है, उसे भी हिट कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप लोग मेरे videos मिस ना करें। बाय।